जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि एंसेस्टर जुयांग के सामने सेकेंड मेरिडियन के अंदर से एक सुपरवाइजर लेडी आई थी, जिसने कि एंसेस्टर जुयांग को बताया था कि वहां पर कई सारे पावरफुल इमॉर्टल कल्टीवेटर है जो कि गॉड्स को मारने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। और इसके अलावा उसका काम है कि वो कई सारे इमॉर्टल कल्टीवेटर को ढूंढे जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल हो, यहाँ तक कि वो गॉड्स का भी सामना करने के लिए तैयार हो। और इसी वजह से उसने यहाँ पर एंसेस्टर जुयांग को चुना था, जिसके बाद उसने अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए हेवन एंड अर्थ के दरवाजे को खोल दिया था। तो अब आगे तो इस नेक्स्ट एपिसोड की शुरुआत में उसी लड़की से दिखाते हुए होता है जो कि एंसेस्टर जुयांग और उसके सारे के सारे डिसाइपल को बता रही थी कि वहाँ पर गॉड्स को पार्टी कहा जाता है। इसके अलावा वहाँ पर इमॉर्टल रियम के पावरफुल कल्टीवेटर है। लेकिन इसी के साथ ही हम एंसेस्टर जुयांग के डिसाइपल्स को देखते हैं जो कि आपस में बात कर रहे थे कि शायद सेकंड मेरिडियन के अंदर बहुत ही अच्छा खासा खाना होगा। अब ये सभी आपस में इसी तरह की बातें कर रहे, लेकिन ये देखकर उस लड़की को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और उन्हें कहता है कि आखिर ये तुम किस बारे में बात कर रहे हो, वहाँ पर कई सारे पावरफुल यानी कि इमॉर्टल एम्परर रियल्म के कल्टीवेटर है और तुम्हें सिर्फ खाने के बारे में पड़ा है। लेकिन असल में एंसेस्टर जुयांग के डिसाइपल उस लड़की की बातों के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे थे, जो देखकर उस लड़की को थोड़ा गुस्सा आ जाता है और वो एंसेस्टर जुयांग से कहती है कि आखिर तुम्हारे डिसाइपल किस मिट्टी के बने हैं, वो लोग इस बात को क्यों नहीं समझ रहे, और इसके अलावा तुम इनके मास्टर होने के बावजूद भी इतना ज़्यादा शांत हो, अगर ऐसा है। इसके अलावा ये सच है कि पूरा का पूरे दुनिया का कंट्रोल तुम्हारे हाथ में, लेकिन मैं भी देखना चाहती हूँ कि जब तुम गॉड किलिंग पार्टी में जाओगे तो क्या तुम तब भी उतना शांत रह पाओगे। लेकिन यहाँ पर एंसेस्टर जुयांग उस लड़की की बातों के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे थे, जिसके बाद एंसेस्टर जुयांग आगे बढ़ते हुए उस लड़की से कहता है कि चलो जल्दी से मुझे आगे का रास्ता दिखाओ, जिसके बाद दोनों ही उस डोर के अंदर से एंटर हो जाते हैं। वही दूसरी तरफ हम इनको देखते हैं जो कि एंसेस्टर जुयांग से कहता है कि मास्टर जरा रुको, अब मुझे छोड़ के ऐसे मत जाओ। लेकिन लिन जैसे ही उस दरवाजे से एंटर होने की कोशिश करता है, यहाँ पर वो एंटर नहीं हो पाता और काफी दूर जाकर गिरता है। इसके बाद लिन एंसेस्टर जुयांग से कहता है कि मास्टर प्लीज आप मुझे ऐसे छोड़कर मत जाओ। जिसके बाद अगले सीन में हम लोग एंसेस्टर जुयांग और उस लेडी को देखते हैं। तभी एंसेस्टर जुयांग उस जगह को देखकर कहता है क्या यही इंडिपेंडेंट स्पेस है। इस पर लड़की बताती है कि हाँ बिल्कुल, तुमने बहुत ही जल्दी अंदाजा लगा लिया। लेकिन इसी के साथ ही वो लड़की एंसेस्टर जुयांग को बताने लगती है कि अगर तुम हमारे कई सारे और भी इमॉर्टल एम्परर कल्टीवेटर से मिलना चाहते हो तो उसके लिए सबसे पहले उसे कुछ टेस्ट को पार करना होगा, और अगर उसने इन टेस्ट को पार कर लिया तब वो जाकर गॉड फिस्ट में जाकर मिल पाएगा। इसी के साथ ही वो लड़की उसे बताती है कि ये जगह काफी ज़्यादा यूनिक है और इस जगह का नाम भी बहुत ही खास तरह से रखा गया है। लेकिन उसके बातों को सुनने के बाद एंसेस्टर जुयांग उसे कहता है कि अगर यहाँ पर कोई और भी इंटरेस्टिंग बात है तो मुझे बताओ। इस पर लड़की हैरान हुए कहती है कि आखिर तुम किस तरह के इंटरेस्टिंग बातों को जानने चाहते हो। इतना कहने के बाद वो लड़की उसे बताती है कि कई हजार साल बीत चुके हैं, तुम एक ऐसे लोएस्ट पर्सन हो जो कि अभी भी क्यू रिफाइनिंग स्टेज में है और यहाँ पर एंटर हो पाए हो।
जिसके बाद एंसेस्टर जियांग उस लड़की से पूछता है कि क्या मैं यहाँ के हर एक जगह को अच्छे तरह से देख सकता हूँ। इस पर लड़की कहती है कि हाँ बिल्कुल, लेकिन उससे पहले उसे यहाँ के टेस्ट को अच्छे तरह से पार करना होगा। लेकिन इस पर एंसेस्टर जियांग उसे बताता है कि अगर ये जगह मामूली रहा तो वो यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं रहने वाला और इसी के साथ ही यहाँ पर तो कोई भी पावरफुल कल्टीवेटर उसे दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन इस पर वो लेडी उसे बताती है कि यहाँ पर ऐसे कई सारे पावरफुल इमॉर्टल एम्परर रियल्म के कल्टीवेटर है जिन्हें तुम बहुत जल्दी देखने वाले हो। लेकिन इसी के साथ ही वो लड़की एंसेस्टर जियांग को बता रही होती है कि अगर उसने सारे के सारे टेस्ट को काफी अच्छे से पार कर लिया तो उसके बाद वो जिस तरह के क्वेश्चन को बारे में जानना चाहता है उसके सारे के सारे क्वेश्चन का आंसर उसे बड़े आसान से मिल जाएगा। और इसके अलावा इस जगह के यहाँ पर एंटर होने के लिए हजारों सालों से लगभग कई हजार कल्टीवेटर आपस में फाइट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर कोई इतने आसान से एंटर नहीं हो पाता। अब वो दोनों आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी अचानक अपने आसमान में कई सारे एनर्जी दिखाई देने लग जाता है। ये देखकर वो लड़की ऐसे जियांग को बताती है कि इमॉर्टल एम्परर के कल्टीवेटर आपस में फाइट कर रहे हैं, इसलिए तुम भी सावधान हो जाओ। इतना कहने के बाद वो लड़की जल्दी से साइड हो जाती है, लेकिन यहाँ पर एंसेस्टर जियांग अपने जगह से एक इंच भी नहीं हिल रहे थे, जिसके बाद वो इमॉर्टल एम्परर कल्टीवेटर्स आपस में फाइट करते हुए कहीं दूर चले जाते हैं। के बाद वो लड़की एंसेस्टर जियांग को बता रही होती है कि यहाँ पर ऐसे फाइट होना एक मामूली सी बात हो चुकी है। ये लोग आपस में फाइट करके अपने आप को काफी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाते हैं ताकि ये लोग गॉड को बड़े आसान से हरा सके। तो वही दूसरी तरफ हम लोग उन्हीं चार इमॉर्टल एम्परर रियल्म के कल्टीवेटर्स को देखते हैं जो कि आपस में फाइट कर रहे थे। इसी के साथ हमें पता चलता है कि ये लोग यहाँ पर असल में एक छोटे से बॉल को लेने की कोशिश कर रहे थे, जो कि आपस में जिसने भी उस बॉल को सबसे पहले हासिल कर लेगा वही सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग माना जाता था। इसी के साथ ही अब उनके बीच काफी शानदार फाइट होने लगता है। वो लोग भी एक दूसरे के ऊपर अटैक कर रहे थे। तभी उनमें से एक इमॉर्टल एम्परर एक बड़े से जाइंट हैंड की मदद से एम्परर इमॉर्टल कल्टीवेटर्स के ऊपर एक साथ अटैक कर देते हैं। लेकिन असल में यहाँ पर उन तीनों ने बड़े आसानी से उस बड़े से जाइंट हैंड को बड़े आसान से रोक लिया था। लेकिन इसी के साथ ही उनमें से एक इमॉर्टल कल्टीवेटर को बहुत ही गुस्सा आ जाता है और उस बड़े से हैंड के ऊपर लगातार अटैक पर अटैक करके बड़े आसान से डिस्ट्रॉय कर देता है। लेकिन इसी के साथ ही उसके हाथ में वही मोती लग जाता है जिसे पाकर वो खुश हो रहा था। लेकिन इमॉर्टल लेडी के ऊपर अटैक करके उसे वो मोती छीन लेती है और उसे बताती है कि यहाँ पर कोई भी ऐसा रूल नहीं है, इसलिए तुम्हें और भी ज्यादा अच्छे से रहना चाहिए। के बाद अब यहाँ पर इन सभी के बीच काफी शानदार फाइट होने लगती है। इसी के साथ ही वो सुपरवाइजर एंसेस्टर जियांग को यहाँ के बारे में बताने लगती है कि ये लोग आपस में एक दूसरे के साथ फाइट करते हैं ताकि अपने आप को और स्ट्रॉन्गेस्ट बना सके। तो वही दूसरी तरफ हम उन चारों इमॉर्टल एम्परर को देखते हैं। उनमें से एक इमॉर्टल एम्परर अपने बहुत ही खतरनाक टेक्निक से तीनों इमॉर्टल एम्परर रियल्म की कल्टीवेटर के ऊपर बहुत ही खतरनाक अटैक कर देता है, जिससे बचने के लिए वो तीनों कल्टीवेटर काफी दूर जाने लग जाते हैं। तो वही दूसरी तरफ हम एंसेस्टर जियांग को देखते हैं। उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे कि यहाँ पर कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था। लेकिन वो लड़की देखती है कि एंसेस्टर जियांग तो यहाँ पर चाय बना रही थे। ये देखकर लड़की उसे कहती है कि आखिर तुम क्या सोच रहे हो, आखिर तुम इतने शांत रहकर यहाँ पर किसी तरह की चाय को कैसे बना सकते हो? तो ही दूसरी तरफ हम उन इमोर्टल एम्परर रियल्म की कल्टिवेटर्स को देखते हैं जो कि आपस में फाइट कर रहे थे, लेकिन तभी उनमें से एक इमोर्टल एम्परर सीधे अपने वाटर मैजिक का इस्तेमाल करते हुए उन तीनों के ऊपर बहुत ही खतरनाक अटैक कर देता है। ये अटैक इतना ज़्यादा पावरफुल था कि दो इमोर्टल एम्परर तो वहीं पर काफी घायल हो जाते हैं, जिसके बाद उस मोती को लेने के लिए तेजी से जा रहा था, लेकिन इससे पहले कि वो उस मोती को हासिल कर पाता, एक दूसरा कल्टीवेटर अपने स्पीच पावर का इस्तेमाल करते हुए उससे पहले ही उसकी उस मोती को हासिल कर लेता है। तो वही दूसरी तरफ हम लेडी एम्परर को देखते हैं जो कि ये देखकर काफी गुस्सा हो जाती है और सीधे जिस बंदे के हाथ में वो मोती था उसके ऊपर बहुत ही पावरफुल अटैक कर देती है, जिसके अटैक की वजह से उस बंदे का हाथ वहीं पर कट जाता है। जिसके बाद वो लेडी एम्परर जल्दी से उस मोती को लेकर के ऊपर अटैक करने लग जाती है। अब इसी तरह से यहाँ पर उन सभी के बीच काफी शानदार फाइट हो रहा था, जिसकी वजह से वो लोग भी काफी घायल हो जाते हैं। लेकिन तभी वो लोग देखते हैं कि उनके फाइट के बाद वो मोती अचानक ही एंसेस्टर जियांग के पास चला जाता है। अब ये देखकर वो सब चारों के चारों इमोर्टल एम्परर सीधे उसके पास चले जाते हैं और उसे पूछने लगते हैं कि आखिर वो कौन है और वह उसके अगर वो यहाँ पर आया है तो फिर वो उनके साथ फाइट क्यों नहीं कर रहा। लेकिन तभी उन सभी को पता चल जाता है कि यहाँ पर कि यहाँ पर एंसेस्टर जियांग तो क्यू रिफाइनिंग के स्टेज पर है और इसी वजह से वो चारों की चारों इमोर्टल एम्परर उस लड़की के साथ साथ एंसेस्टर जियांग का भी मजाक उड़ाने लग जाते हैं। लेकिन इसी के साथ ही उनमें से एक बंदा उस लड़की से कहती है कि आखिरकार गॉड किलिंग होश को क्या हो गया है, यहाँ पर इतने सारे लोवेस्ट पर्सन को क्यों लाया जा रहा है। लेकिन तभी उनमें से एक लड़की अपने साथियों से कहती है कि हम लोग इस मोती के लिए काफी देर से फाइट कर रहे हैं, लेकिन अभी तक हमें कोई रिजल्ट नहीं मिला, तो इससे बेहतर होगा कि हम इस बंदे को मार कर ही अपने आप को शांत कर ले। इतना कहने के बाद वो लड़की उस मोती को समन करने के बाद एंसेस्टर जियांग के ऊपर अटैक कर देती है। लेकिन यहाँ पर एंसेस्टर जियांग के चारों तरफ पहले ही काफी पावरफुल बैरियर था, जिसकी वजह से वो मोती सीधे उसी लड़की को जाकर लगता है। अब ये देखकर उस लड़की के बाकी साथी भी साथ एंसेस्टर जियांग के ऊपर अटैक करने के लिए चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पर एंसेस्टर जियांग अपने चेयर पे बड़े आराम से बैठे थे, जिसके बाद उस कप को बड़े आसानी से उनके पीछे फेंक देता है। अब यहाँ पर एंसेस्टर जियांग अपने थोड़े से ही स्पिरिचुअल का पावर का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से वो तीनों के तीनों इमॉर्टल एम्परर काफी दूर जाकर गिरते हैं। अब यहाँ वो लड़की एंसेस्टर जियांग के पावर को देखकर काफी हैरान हो जाती है, लेकिन तभी एंसेस्टर जियांग उसके तरफ गुस्सा हुए देखकर कहते हैं कि बताओ आखिर तुम क्या चाहती हो। अब एंसेस्टर जियांग की ऐसी बातों को सुनने के बाद उस लड़की को लगता है कि शायद अब एंसेस्टर जियांग के ऊपर भी अटैक करने वाला है, जिसकी वजह से वो लड़की काफी डर जाती है। लेकिन तभी एंसेस्टर जियांग उससे पूछता है कि क्या उसे चाय बनाना आता है। अब इस बात को सुनने के बाद वो लड़की भी काफी हैरान हो जाती है। के बाद सीन बदलता है और हम गैस्पेल को देखते हैं जो कि होली से कहती है कि वो यहाँ पर रहकर काफी बोर हो चुकी है, तो क्यों न वो कहीं जाकर घूम कर आए। इस पर होली से कहता है कि मास्टर आप जहाँ जाना चाहोगे मैं आपके साथ वहाँ पर जाऊंगा। लेकिन तभी अचानक होलीसन का तबीयत खराब होने लगता है, जो देखकर गैस्पेल काफी ज्यादा परेशान हो जाती है और उसके पास जाकर उसे कहती है कि उसे चिंता करने की जरूरत नहीं है, जब तक वो यहाँ पर है तब तक वो उसका अच्छे से ख्याल रखेगी।
इसके बाद वो दोनों मिलकर वहाँ पर किताबें पढ़ने लग जाते हैं। अब वो दोनों इस चीज़ को काफ़ी अच्छे तरह से इंजॉय कर रहे थे, लेकिन तभी अचानक गैस्पेल को एहसास होता है कि उसके ऊपर किसी ने अटैक किया है, जिसकी वजह से गैस्पेल बड़े आसानी से उस बंदे को अटैक को रोक लेती है। फिर हम देखते हैं कि ये बंदा एक पहना हुआ कल्टीवेटर था जो कि वहाँ पर उनके ऊपर अटैक कर रहा था। लेकिन इसी के साथ वो बंदा गैस्पेल को देखकर कहता है कि तुम्हारे पास तो डार्क एनर्जी है, लेकिन फिर भी तुम इतने अच्छे से शांत कैसे हो। लेकिन इस पर गैस्पेल उसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी होते हुए कहती है कि इससे तुम्हारा कोई भी लेना देना नहीं है। इतना कहने के बाद गैस उस बंदे के ऊपर अटैक करने की कोशिश करती है, लेकिन वो बंदा वहां पर अपने ट्रिक का इस्तेमाल करते हुए गैस्पेल को थोड़ी देर के लिए भटका देता है। जिसके बाद गैस्पेल देखती है कि बंद, उस बंदे ने सीधे होली सेल को अपना बंदी बना लिया था। अब ये देखकर होली सेल से कहता है कि मास्टर जल्द से यहाँ से चले जाओ, लेकिन तभी गैस्पेल उससे पूछते हैं कि बताओ आखिर तुम क्या चाहते हो। अब उसकी बातों को सुनने के बाद वो बंदा उसे कहता है कि वो कि वो ज़्यादा कुछ नहीं चाहता, बस वो इतना चाहता है कि उसे बस उसके साथ आना होगा। और इसी के साथ ही एपिसोड भी यहीं पर एंड हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।